Natrise Tablet को भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है। इसे आपके doctor द्वारा निर्धारित अनुसार ही लिया जाना चाहिए। आपका doctor तय करेगा कि आपको कितनी खुराक लेनी चाहिए और आपको कितनी बार दवा लेनी चाहिए। इस दवा से अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको नियमित रूप से इस दवा को लेना चाहिए। जब तक doctor आपको ऐसा करने के लिए न कहे, तब तक दवा लेना बंद न करें, भले ही आप बेहतर महसूस कर रहे हों। इस दवा का उपयोग करने से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे बार बार पेशाब करने की इच्छा, नोक्टुरिया, रात में पेशाब करने की बढ़ती इच्छा, मुंह में सूखापन, प्यास बढ़ना, मिचली आना, ब्लड क्रिएटिनिन में वृद्धि, हाइपरकलेमिया और कब्ज। अगर इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट समय के साथ ठीक नहीं होता है या बदतर हो जाता है, तो अपने doctor को बताएं। इस दवा का उपयोग करने से पहले अगर आपको अपनी किडनी या लिवर से संबंधित कोई समस्या है, तो अपने doctor को बताएं। इस दवा को लेते समय आपका doctor आपके रक्त में सोडियम के स्तर की बारीकी से निगरानी करेगा। आपको अपने doctor को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं। Natrise Tablet के उपयोग, रक्त में सोडियम के निम्न स्तर का उपचार। Natrise Tablet के लाभ, रक्त में सोडियम के निम्न स्तर का उपचार। शरीर में अतिरिक्त तरल पदार्थ, हृदय रोग और गुर्दे की समस्याओं जैसे कई कारणों से सोडियम का निम्न स्तर हो सकता है। मतली, सिरदर्द, भ्रम जैसे कई लक्षण हो सकते हैं और व्यक्ति को अस्पताल में भर्ती होने की भी आवश्यकता हो सकती है। Natrise Tablet अतिरिक्त तरल पदार्थ से छुटकारा पाने और रक्त में सोडियम को बनाए रखने में मदद करता है। ये हमारे शरीर में सामान्य सोडियम के स्तर को बहाल करता है और स्मृति हानि जैसी आगे की जटिलताओं को रोकता है। Natrise Tablet के साइड इफेक्ट। ज्यादातर साइड इफेक्ट के लिए किसी doctor के ध्यान की जरूरत नहीं होती है और जैसे ही आपका शरीर दवा के प्रति समायोजित होता है, वे गायब हो जाते हैं। अगर वे बने रहते हैं या आप उनके बारे में चिंतित हैं तो अपने doctor से परामर्श करें। Natrise के सामान्य दुष्प्रभाव: बार बार पेशाब करने की इच्छा, नोक्टुरिया, रात के दौरान पेशाब करने की इच्छा में वृद्धि, मुंह में सूखापन, प्यास में वृद्धि, कब्ज, मतली, रक्त में क्रिएटिनिन का स्तर बढ़ना, रक्त में पोटेशियम का स्तर बढ़ना। Natrise Tablet का उपयोग कैसे करें? इस दवा को अपने doctor द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Natrise Tablet को भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसे एक निश्चित समय पर लेना बेहतर है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।